नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं सांप को पूंछ से ही क्यों पकड़ते हैं। जब हम सांप को पकड़ते हैं तो पूंछ उसका क्यों पकड़ते हैं, इसके बारे में आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। सांप का नाम सुनते ही ज़्यादातर लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, लेकिन कुछ लोग सांप को आसानी से पकड़ लेते हैं। जानिए इसके पीछे की क्या साइंस है। वैसे तो सांप को देखते ही रूह कांप जाती है, लेकिन कुछ लोग सांप को पकड़ने में माहिर होते हैं। उन्हें पता होता है कि सांप को कैसे कंट्रोल करना है। कई लोग सांप को उसके फन से पकड़ते हैं, लेकिन ये खतरनाक हो सकता है। इसलिए एक्सपर्ट सलाह देते हैं कि सांप को उसकी पूंछ से ही पकड़ना चाहिए। सांप को पकड़ने की तकनीक है दिलचस्प। एक्सपर्ट सांप को पूंछ से ही क्यों पकड़ते हैं, ये जानना बहुत ही दिलचस्प है। सांप के शरीर में मुंह से लेकर पिछले भाग तक हड्डियां होती है, जिन्हें वर्टेब्रे कहा जाता है। लेकिन सांप की पूंछ के पास पूरे शरीर के मुकाबले कम हड्डियां होती है, इसलिए सांप अपनी पूंछ वाले भाग की तरफ बहुत कम जोर लगा पाता है। एक्सपर्ट कैसे पकड़ते हैं सांप? इसके अलावा जब एक्सपर्ट सांप को पूंछ की तरफ से पकड़ते हैं तो उसे कंट्रोल करना आसान होता है। एक्सपर्ट सांप को पकड़ते समय उसकी पूंछ को थोड़ा-थोड़ा मोड़ते रहते हैं, जिससे सांप से उनकी दूरी बनी रहती है। सांप की पूंछ में नहीं होता ज़्यादा सेंस। एक्सपर्ट इसलिए भी सांप की पूंछ को पकड़ना बेहतर समझते हैं क्योंकि सांप के पूरे शरीर के मुकाबले उसकी पूंछ में न के बराबर सेंस होता है। गौरतलब है कि सांप को पकड़ने का काम एक्सपर्ट को ही करने दें, इसे आप बिल्कुल भी ट्राई ना करें, वरना लेने के देने पड़ सकते हैं। सांप बहुत ही फुर्तीला होता है, जरा सी चूक होने पर वो आपको काट सकता है और आपकी जान खतरे में पड़ सकती है। बता दें कि दुनिया भर में सांप की करीब तीन हजार प्रजातियां पाई जाती है। किंग कोबरा, अजगर, करैत और वाइपर को सबसे खतरनाक सांप माना जाता है। जहां किंग कोबरा बहुत ही जहरीला होता है तो अजगर अपने शिकार को जिंदा ही निगल जाता है। वाइपर और करैत भी अपने जहर के लिए जाने जाते हैं। ये चारों सांप भारत में पाए जाते हैं।
तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको हम बताएं सांप को पूंछ से ही क्यों पकड़ा जाता है। यदि आपको जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।